नमस्कार स्वागत है आप सब का हमारे खास कारिकम देश देशांतर में मैं हूँ कवीन सचान देश देशांतर में आज बात दिली की आमादमी पार्टी सरकार के तीन साल की अगस्थ 2011 में जिहां अन्ना अंदुलन के मचान से उतर कर अरविंद केजरिवाल जब राजीतिक जमीन पर उतरे तो उनके साथ लाको करोनों लोगों का विश्वास था ये विश्वास उन निगाहों में चमक रहा था जिनमें बदलाओ का इंतजार था देश के कई वर्ग अरविंद केजरिवाल के साथ हाथ में बिश्टाचार के खिलाफ जणडा लिए उनके पीछे चल रहे थे हलाकि अन्ना खुद अरविंद के इस कलम के खिलाफ थे लेकिन केजरिवाल ने दिल्ली से राजनीत की शिरवात की तीन साल पहले हुए चुनाओं में उनकी पार्टी को दिल्ली की जनता ने एतिहासिक बहुमत दिया सत्तर सीटों वाली विधान सभा में सरसत सीटें आम आदमी पार्टी को मिली और इसके पीछे थी उम्मीदें, बदलाओं की राजनीत और कई सारे ऐसे वादे जो जनता को नुभा रहे थे आज समझेंगे कि पिछले तीन साल में क्या सत्ता में रहते हुए आम आदमी पार्टी की सरकार दूसरों से अलग थी क्या जिन उसूलों को आगे बढ़ाने की बात और जिस गंदी राजनीत की हिकारत वाली आलोचना के साथ वो आगे बढ़ी थी क्या उसे वो हासिल कर पाई या फिर सत्ता के साथ भी उसके उसूल और उसकी उमीदें तूरती रही हैं या चाका चौन ने सब कुछ आदर्शों को हवा कर दिया हमरे साथ चार बेहत खास प्मान है नर्मल पाठक हमरे साथ हैं संपादक हैं भाशा से नर्मल स्वागत है आपका हमरे साथ हरीश खुराना है बीजे पी के प्रवक्ता है दिली से हरीश जी स्वागत है विवेक या आपसे करना चाहूंगा कि असल में जिस उफान पर उमीदें थी और अन्ना आंदोलन के बाद जो माहुल बनाया इंडिया अगेंस करफसन ने और फिर अर्विंद केजरिवाल ने जिन आदर्स और उसूलों को लेकर राजनीत का ज्हंडा बुलंद किया विश्वत तीन साल मे उन आदर्स या उसूलों के कितने करीब या कितने दूर ये पार्टी आपको नज़र आई है देखे ये तो तमाम लोग अच्छी तरीके से अब जान चुके हैं कि अर्विंद केजरिवाल की सारी राजनीती जो है कि सक्ता किस तरह हासल किया जाए भोले भाले लोग की खौब केसे दिखाये जाएं उनकी उम्मीदों को और बढ़ा देना ये काम रहा है बरस्टा चार से लडने वाले अर्विंद केजरिवाल निर्भाया कांड में मुंबत्ती लेके पूरी दिल्ली की चड़कों पे घुमने वाले आम आदमी पाटी के तमाम लोग आज दिल्ली के अंदर जो हाल हुआ वो सब जानते हैं ना गाड़ी लूँगा ना बंगला लूँगा ना तनका लूँगा ये तमाम चीज़े शुरू की केवल और केवल सक्ता किस तरह हासिल की जाए अगर आज हम दिल्ली की तरफ नदर उठा कर देखें तो पिछले तीन सालों में जो हाल हुआ है ट्रांस्पोर्ट व्यवस्था की आप बात कर लें पूरी तरीके से चर्मरा गई है एक बस लेकर आए केवल और सत्रा सो बसे जो है इन्होंने डी टी सी के बेड़े से कम कर दी हम पांच साल में आखिर के तक्रीबन तीन हजार दो सो पैसिस बसे लेकर आए थे ये तीन साल से कह रहे हैं कि हम 10,000 बसे लेकर आएंगे ब्रश्टा चार की बात करने वाले लोग जिनके तक्रीबन पांच मंतरी जो हैं ब्रश्टा चार में बाहर हुए हैं आज दिल्ली के अगर आप पॉलूशन की बात करें ये जिस तरीके से दिल्ली के अंदर पिछले तीन साल में बढ़ा है अगर आपको याद हो 98 में जब शीला दिक्षिदी की सरकार बनी थी उस समय आईटी और दूसरे चौराएं ऐसे थे जहां से आगर आप गुजर जाएं तो आपके चेरे पे काला ग्रीस टाइप की चीज रहती थी दिल्ली के अंदर एक लाक जो ट्रांसपोर्ट था पबलिक ट्रांसपोर्ट उसको सी एंजी पे कनवर्ट किया आज बिजली की वावाई लूट रहे हैं इनको याद नहीं कि दिल्ली की सड़के 98 से पहले जब बारती जन्ता पार्टी की हुकुमत थी तो हर विदाया किछी भी पार्टी का था वो फोन करके जाता था अप करने पर ना बैटे हूँ लोग लेकिन हैरुन साब दिल्ली के अंदर जो एकी सरकार दिल्ली में रही और केड़ में रही क्या आपकी सरकार और आपकी पार्टी की खामियों का नतीजा था कि जो उमीद ने उफान पर थी उसको केजरिवाल ने भुनाया या उनके चलते जन लोग को ब्रहमित किया ऐसा लग रहा था कि कॉंग्रिस से बड़ा ब्रेश्ट और चोर कोई है नहीं आज तीन साल सरकार में हो गए क्यों नहीं बेजा किसको जेल में है कॉंग्रिस हमेशा कहती है उसको जेल बेजो कहां गया वह जनलोगपाल बिल जिसके उपर ये सरकार ड्रामा करके गए थे आज तीन साल गुजर चुके हैं जनलोगपाल का कोई पता नहीं है और वो जनलोगपाल का सुरूप भी तीन मरतबा तब्दील किया जा चुका है और मैं समझता हूँ कि आज जो दिल्ली के अंदर हालत है उसमें केजरिवाल हर एक से लड़ रहे हैं एल चले मैं लेकिन इनका सिंपल तरीका हरे है थारुम साब विवेक यादो हमारे साथ हैं अमादी पार्टी के नेता हैं विवेक मैं शुरुवात करना चाहूँगा कि तीन साल का एक लंबा वक्त है बहुत बड़ा वक्त नहीं होता अगर दूसरी राणितिक पार्टियों से आप कंपेर करेंगे लेकिन जिन मूल्यों और आदर्शों को आपने स्थाफित करने की ठानी थी और राजीतिक दल बनने से पहले अन्ना के मन्ज से उतरने के बाद उन आदर्शों पर पिछले तीन साल में आपकी सरकार कितना आगे बढ़ी है या कितना पीछे हटी है कविंद्री जी मैं आपको बता दूँ कि जो आपने सुरुआत में एक बात कही थी कि अन्ना जी के आंदोलन से निकले हुए लोगों ने जब राजनितिक पार्टी बनाई तो अन्ना जी सहमत नहीं थे कि पार्टी बनाई जाने जाने चाहिए अन्ना की चिंता क्या थी अन अन्ना शायद इसी डर को बताना चाहते थे कि इमेज़ खराब कर देंगे आपके ऊपर कीचर उचा लेंगे और आपकी इचा भी खराब करने का पर दास करेंगे लेकिन इसका कोई डर नहीं है अर्विंद कैजिवाल जी ने कहा कि हम अपनी इज्जत भी दाओं पे लगान आपकी सरकार बनने से पहले वेविक जी आपकी सरकार बनने से पहले एक बड़ा वादा जो आमादनी पार्टी ने किया था जनता से उम्मीने जिससे जगी थी वो थी साफ सुथरी राजनीत और राजनीतिक दलों में आंतरिक लोकतंत्र क्या कायम कर पाए आरोप है आपकी क्लियर कर दूँगा शायद सबाद के बात कर नहीं है जहां तक यह बात कर रहे हैं कि हमने राजनीती में जो किया अभी तक जो वाइदे पूरे करने की बात है तो इसमें तो कोई किसी को संदे नहीं है भारती इंता पांग्रेस के अंदर खाने सारे लोग इस बात से चिंते सबात हैं कि सख्षाय और साथ के काम जो इन्हों ने किये हैं दिल्ली के अंदर उसको कोई इग्नोर नहीं कर सकता बिजली के कहा था था पानी पानी सर्कार थी जिसने बिजली के बाद पानी पे बड़ा काम किया कि बीस हजार लीटर पानी मुफ्त दिया ही नहीं कई एक ऐसी कोरोनिया जहां असंबबता पहुंचाना हुआ पानी पहुंचाया अब आप अगर ये बात करें कि सब रष्टाचार को लेकर के पांच-पांच मंतरी हमारे हटाने पड़े किसने हटाए हारुन यूसफ साहब आप और भारती इंता पार्टी इस मुद्दे पहमेशा मिले रहे अर्विन केजरिवाल जी को खुद से सबूत मिले अपने मिनिस्टर्स को खोद और नों ने हटाया हमारे मंतरी के खलाप जब सिकायत आई कि वो कहीं पैसे लेते सुना गया है तो उसे खलाप खुद एक वीडि पार्टी की सरकार हमारे MLS को रोज एक फरजी FIR में फसाती है कोट से फटकार पड़ती है दिल्ली प्रवेक जी मैं माफी के साथ कहना चाहूंगा आरोब प्रत्यारोब के दौर से अलक खराप करने का जो पूरा मैं बड़े मुद्वे पर लाना चाहता हूं कि इसी आरोब की तरह बढ़ गए जिस डल्दल से निकालने का वादा लेकर आप राजीती के मैदान पर कूदे थे आज भी मैं कहता हूं हमारे विधायकों ने जहां-जहां गड़वड किया भारती इंता पार्टी ने नहीं दिये हो सबूत अभी खुराना साथ मैं देख रहा था कई एक डिवेट में कुछ फरजी आंकड़े लेकर के लहरा रहे थे और बदा कितना भी प्रियास करने लेकिन हम फिर कहते हैं कि अरविन केजरिवाल हमारे नेता का एक ये वादा है कि अगर वर्षचा-चार हमारी पार्टी के अंदर भी होगा हमारा कोई व्यक्ति पकड़ा जाएगा तो उसको खुद निकाल के बाहर करेंगे बरदास नहीं करेंगा और करके दिखाया है अंत्रिक लोगपाल पार्टी में नहीं स्तापित हो पाया बाहर की लोगपाल को लेकर संशय बरकरार है कि इस्तिती में क्या है हाँ बिल्कुल मैं बता दूँ आपको पहली जब सरकार बनी उन्हेंचास दिन की जनलोगपाल पर कुरवान हो गई जनलोगपाल को पास नहीं लागू करा देते हैं निर्मल मैं आ रहा हूँ आपके पास निर्मल लेकिन जो बड़ा सवाल है जन मोलियों जन उसूदों के लेकर अन्ना के आंदोलन में लोग जोते और उनको भुनाने की कोशिथ में कहुँगा भुनाने की कोशिथ मैं जानमूत करश्प सित्वाल कर रहा हूँ क्योंकि उस सपने अधूरे लगे 3 साके बाद भी ये पार्टी क्यों उनसे दूर भटकती चली गई और लोगपाल, आंत्रिक लोगपाल, त्वक्ष साफ्तृत्री राजनीत ये ऐसे मुद्दे थे जिनके जरीए आपने युवाओं को अपने साथ जोड़ा, आकांग शाय बढ़ाई लेकिन कि फिर क्यों तूटी? जब ये रामलीला मैदान में जब ये आंदोलन चल रहा था और उसके बाद और भी जो आंदोलन हुए इनके, चाये जंतरमंतर पे हुए हो या दूसरी जगहों पे, अन्ना जब इनके साथ थे, तो उस समय एक सभी को, खास करके युवाबर्ग को, जो उस समय की राजनीती से जो गडबंधन की राजनीती या करप्शन जिस तरह से आ रहा था, जिस तरह यूपीए के कामकाश के बारे में बात हो रही थी, उससे उसका मोह भंग हो रहा था, जो एक परंपरागत राजनीती हमारे यां चली तो उनको, उस समय इन लोगों ने ये भी नहीं कहा था कि य लेकिन एक उमीद जैसी बनी थी कि ये एक नया एक वेकल्पिक एक राजनीती शायद इससे उभर कर आ सकती है और बाद में फिर जब उन्होंने राजनीती में आने का अपना इरादा जाहिद किया तो उसके बाद ये धारना लोगों की और बहुत सारी लोग सिर्फ इसी व लगभग एक जैसी हैं ये लोगों के मन में आ गया था उससे ये पार्टी एक अलग हटके होगी जो एक साफसुत्री राजनीती देगी एक ब्रश्टाचार तो खेर मुद्दा था ही ब्रश्टाचार को लेकि शायद उतना एक समर्थन जरूर था उनके साथ पर ऐसी कि में आंतरिक लोकतंतर की बात हो उसके उधारन देखे ही हैं योगेंदर यादव देखे हैं अभी हाली में कुमार विश्वास खुदी बोल रहे हैं उस चीच को इनकी पार्टी के जो कहते भी हैं कि हमारी पार्टी के बड़े नेता हैं फिर भी उनको बड़ा नेता मानन पर दूसरा इनके मंतरियों का जो गया आपने इस तरहे के लोग नहीं सेलेक्ट कर सके आप क्योंकि आपको अपने लोग चाहिए थे जो आपकी कसोटी पर खरे उतर सके प्रष्टाचार के मामने में या कामकाज के मामने। को लेकर आप दूसरे दलों को गाली देते तो यह वाल उचना करते थे शायद इनको यह एक realization हो रहा है कि अगर आपको राजनीती में रहना है तो वही सब घटिया काम आपको भी करने पड़ेंगे जो अगर जनता पार्टी करते रहे हैं तो उसको और दूसरी पार्टियों से अलग पुरानी पार्टियों से अलग एक विकल्प देने की बात थी वो जो समस्या कह लीजे या एक जो सो कॉल ठीओरी केजरिवाल साब की यह फेल हुई उसका सबसे बड़ा कारण बता हूँ आपको इनका एक सिंपल सा फंडा है ना खाता ना भाहिक जो केजरिवाल कहें वही सही पत्थर की लकीर हो गए चाये वो गलत है या सही है जो केजरिवा दावे करते थे कि जिस परकार से सबसेडी दी जाती थी इन्होंने कॉंग्रेस को क्या नहीं बोला क्या गाली नहीं दी कि यह अम्वानीस के पिछलगू हैं दलाल हैं किस तरह की बाशा का परियोग करते थे आप लोगों ने में देखा इन्होंने क्या किया आते ही वो ही हमने बड़े-बड़े दावे कर रहे थे कि हमने हॉस्पिटल और एडुकेशन में हमने रिवुलुशन ला लिया और मैं फरजी आकड़े पेश कर रहा हूं आटिया इसका सिखाया तो आपे केजरी वाले हैं मैंने आटिया इसी दिखा ले हैं फरजी वरजी कोई बात नही है एक लाग 21,681 लोगों ने पीर किया यानि कि सरकारी स्कूलों में लगबख 40,000 बच्चे कम हो गए बढ़ने की बजाए ऐसे ही टेंथ के अंदर एक लाग 802,03 लोगों ने पीर किया और पिछले साल एक लाग 55,233 लोगों ने कम किया यानि कि आप जो दावे करते हो कि हम सरकारी स्कूलों में रेवलुशन ला दिया, वो रेवलुशन इत आकड़ों से सामने आ रहा है लेकिन प्रॉब्लम ही है यह मानेंगे नहीं बोग रहे हैं इन्हों ने वादा किया कि 500 नए स्कूल लाएंगे, कहीं किसी में नहीं लिखना कि हम कमरे बनाएंगे, कहीं नहीं problems 2013 के अंदर इनसे पहले भी आती थी आप चाहे 93 में कुरान जी के सरकार हो या शीरा दिश की सरकार हो के अंदर से टक्राव तब भी हुएं ऐसा नहीं कि टक्राव नहीं होते थे मत्वे तब भी होते थे हारुन भाई बैठे हैं सामने लेकिन बैठ के solution निकलता था बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं आज तक एक अधिकार है मैं बताता हूँ आपको दिल्ली अधिकार पुलीस कमिशनर को तलब कर सकती है आपको भी मालू है हरुन भाई सामने बैठे हुए है कई बार पिछले साथ तीनों ने बैठ के दिल्ली की law and order कैसे सुद्रे नहीं करी लेकिन problem ही है गल्दी मानेंगे नहीं गल्दी नहीं मानेंगे हारुन साब लेकिन जस तरीके से पिछले तीन साल के बाद भी दिल्ली में उप्शना हुए केजरिवाल की पार्टी का वोट और उनकी जीत क्या ये कहा जाये कि जादू बरकरार है कम हुआ है और अगर बरकरार है तो ऐसा लगता है कि फिर आप लोगों का भवश तरक्षित नहीं है तेकिए जब आदमी हर चीज में जूट फरेब की राजनिती करे अभी आदवदी इतने सीना ठोक के कह रहे थे कि हमने जिसके खिलाफ सुबूत मिले हमने उसको बाहर कर दिया एक इनके जितंदर तोमर जी थे आशुतो जी तमाम लोग कोट के बाहर कहते रहे कि सरकार फसाने की कोशिश कर रही है जब इनकोईरी हुई तो तब इस्तीफा देना पड़ा एक राशन कार्ड बनवाने के चकर में जो संदीप इनके मंतरी थे वो जिस महिला का पूरा क्लिपिंग बहार आई और दूसरा भी ये बिजली के बड़ी बात कर रहे थे बिजली में हमने 30,000 करों रुपिया बचाया दिली सरकार का अगर हम उसकी शमता नहीं बढ़ाते जो AT&T लॉसिस थे जो 56 परसंट थे उनको कम करके 11 परसंट पर हम लेकर आए आज बात करते हैं कि हमने पानी फ्री दे दिया बिजली फ्री दे दी अर्विन केजरिवालन जी ने तो ये वादा किया था कि मैं ये टेरिफ जो है ये जो प्राइविट कंपनियों से मिली बगत है उसको तोड़ दूगा कांग्रिस की सरकार की वो खत्म करके आपका रेट कम करूँगा मैं कहना ये चाहता हूँ कि इनुने जो ब्रमिद कर रखा है अब धीरे धीरे सिनमा खतम होрहा है पिक्चर खतम हो रही है तो कि पिक्चर के अंदर नहीं है सीन दिखाए जाते हैं बेरोदगारों को सपने दिखाए जाते हैं कि रात रात तूम करूबबती बन जाegए अब जो सिनमा गरों से बाहर निकलता आदमी तो वही उसकी समस्या होती हैं वही मसाइल होते हैं इस आम आदमी पार्टी के साथ भी वही हो रहा है कि लोग अब सिनमा घरों से बाहर आगए और सच्छाई फिर देख रहे हैं तो कि उसी में रहना है उनको विवेग जी आज बिजली जो रही है दिली के अंदर जो लोग हैं और जो पैनलिस्ट हैं ये कह रहा है कि आपकी सरकार और केजरीवाल का जादू कमजोर हो रहा है और जिस तरीके से आप एकशली रही है आरोप लगाईए किसी के खिलाफ बहुत एक निचले सर तक जाईए और उसके बाद फिर आप नए आरोप पर आ जाईए चाहे वो आपकी पार्टी के अंदुरूनी लोग हो या फिर देश के दूसरे समधानी पदों पर बैठे लोग क्या ये फॉर्मूला नुकसान जादा देता रहा है या फिर फाइदा और क्या इससे अलग हटकर आगे बढ़ने की कोशिस होगी विंद्री जी दो तीन बाते में पॉइंट के साथ मैं आपको कहना चाता हूँ पॉइंट टू पॉइंट वो ये के एक चीज तो ये हो गई है कि आज भारती जिन्ता पार्टी कॉंग्रेस के बचाओं में खड़ी और कॉंग्रेस भारती जिन्ता पार्टी के बचाओं में और हारुन यूसुफ साब जो भी कह रहे हैं मैं फिर कहता हूँ कि आप Anti-Corruption Bureau दिल्ली सरकार को दे दीजिए हमारे पास को जांच की कोई एजेंसी नहीं है हमने आरोप लगाया तो हम उसको साबित करने के लिए त्यार है हम जांच कहां कराने जाएं किस से जाएं दिल्ली की पुलिस जो आमादी पार्टी के विधायकों के पीशे पढ़ी है हमारी सरकार के पीशे पढ़ी है दूसरा मैं आप से कहता हूँ कि देखे अभी दो साल बाकी है हमारे सारे काम लगबग हो चुके हैं सीसी टीवी का इंस्टॉलेशन बहुत जल्दी स्टार्ट होने इसका टेंडर हो गया है बाइफाई भी हम पूरा करेंगे जाते जाते एक एक चीज़ पूरी करेंगे जनता को अगर फाइदा पहुँचा होगा तो जनता को तैय करने दीजिए वोट देगी लोगों को जो फाइदा पहुचा ना मौला किलिनिक से वो इस्टूडियो की डिवेट में न तो खुराना साब तैय करेंगे न विवेक्यादों तैय करेंगे ना हारुन ईसू साब तैय करेंगे वो जिनको फाइदा हो रहा है जिन लोगो इलाज बिल रहा है वोट देगा, मेरा सवाल इससे थोड़ा सा आगे है, क्या सिर्फ वोट और सत्ता के लिए आदमी पार्टी सरकार में आई थी, या फिर राजनीत में आई थी, क्योंकि आप से उमीद इन बाकी दलों से कहीं जादा थी, आप से उमीद थी, कि जिस तरीके की राजनीत की बात आप ने शुरू की थी, जिन आदर्शों की आप बात कर रहे थे, उन आदर्शों को आप बढ़ाएंगे, और बाकी पार्टियां दवाव में उसको अपनाने को तैयार होगी, लेकिन आप उससे अलग होते गए, आंत्रिक लोकतंत के नाम पर अपने ही लोगों को बाहर कर किया गया, दूसरे लोकतंत के बात जब होती थी, स्वराज लाने की बात, वो अब तक साफ में, कविंद्र जी, क्या, क्या, आपको नहीं लगता कि इन कदमों से पार्टी को नुकसान जाला हुआ, अगर फाइदा होता तो गुजरात, गोवा और इन जगहों पर आप बढ आपको बता दूँ, बहुत लाख टके की बात आपने कही है, कि हम उतने वड़े मानक इस्थापित करें, कि हमारे दवाओं में ये पार्टियां करें, उसको स्विकार करें, हमने करके दिया, आमादी पार्टी के नेता अर्विन केजरिवाल ने करके दिया, 27 साल लालवत्त अर्विन केजरिवाल जी के दबाओ के बाद हुआ, अगर 10 लाक रुपे का सूट पहनने वाले व्यक्ति को फकीर होने का परमार देना पड़े, ये आमादी पार्टी के नेता अर्विन केजरिवाल का दबाओ था, जो इमानक इस डिवेट पर पूरी राजनिती को लेकर के आए हैं, जो साध़िवी की राजनिती पर डिवेट पर राजनिती को लेकर क्या है, ये आमादी पार्टी ने जो आप कह रहे हैं, कि हम इतने बड़े मानक इस्थापित करें और करके दिखाएं, ये इस से पहले नहीं हुआ, ये हमारे राजनिती में आने के बाद अर्वि जी, आप बड़ी बड़ी बाते दो करते हैं, जो कहा, वो करके दिखाया, पांक साल में एक एक वाइदा पूरा करेंगे, जी, सतेंदर, जैन, तो भूले नहीं होंगे आप, अभी आप रश्टाचार की बात कर रहे हैं, रिशी राज जो एक CBI के जांच में पकड़ा गया उसके लॉकर के अंदर, उसके प्रॉपर्टी की पेपर्स मिलते हैं, ओरिजिनल, एक तालिस चेक्बुक में से पच्चिस चेक्बुक उसकी मिलती है, उसके बावजूद वो हवाला के अंदर पाया जाता है, उसको पड़ पे बने रहेगा, तो आप किस बात की ब्रश्टा चार के डबल सेंडर जो आप कर रहे हैं, उसके दिली किया जितना जवाब मांग रही है, आपको लगता है कि अरविंद केजरिवाल आमादनी पार्टी का जो जादू है, वो पहले से कमजोर हुआ है, और उसके पीछे आंत्रिक लोकतंत्री अपनी नेताओं के या पुरान कटू या फिर मैं कहूं कि बहुत तीके हमलों के जरिये खुद को पुछार के मादान पर आगे रखना, ये कुछ ऐसे रणनीती हैं जो की कारगर नहीं बलकि बैकफायर करती रही है, लेकि ये एक छोटे शॉर्ट टरम पीरियट के लिए तो ये कारगर हो सकती है, लेकिन अगर लॉंग टरम की पॉलिटिक्स करनी है, तो आपको दूसरी पार्टियों से अलग तो होना ही पड़ेगा, लेकिन लोगों के दवाब में हो सकता है, या जो उस समय एक जन्न उभार बना था, जब अन्ना का आंदोलन चला था, उसके बाद से जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टियों कांग्रेस है या भारती जन्ता इन्हों ने भी अपने कामकाज में बदलाव किया है, वो इसका श्रे अगर केजरिवाल को दे रहे हैं तो उसमें भी कोई बुरी बात नहीं है, पर ये हुआ तो दवाब में ही है, जन्ता के दवाब में हुआ है, और दोनों प पार्टी उनकी बुराईयां ले रही है, जबकि वो अपने को सुधार रहे है, तो इस लंबे समय में केजरिवाल आम आदमी पार्टी, कॉंग्रेस या भारती जन्ता पार्टी तीनों एक सी हो जाएंगी, अभी इन लोगों को अगर समर्थन मिल रहा है, तो इसलिए मिल र में तीन लाग का रोप लगा था, मिंट लगाया था इस्तिवा देने में, तो वो मानना कि हमने सेट के हुए है, तो पहली बार ऐसा हो रहा है, ऐसे नहीं है, विवेक, बहुत संक्षेफ में आत्म निरिक्ष्या और मन्थन जरूरी है, एक कोई बड़ी कमी जो आपको लग नहीं, निश्यत रूप, निश्यत रूप से कुछ न कुछ कमिया थोड़ी बहुत हो सकता है, रही होगी, उसका आत्म बलोकन करेंगे, ऐसा हम नहीं कहते हैं, और हमारे नेता का एक सबसे बड़ा जो गुन है, वो यह ही है, कि वो किसी की भी बात सुनते हैं, और गल्ती हो लेकिन मुझे लगता ये है, कि देश की दिल्ली की जो जनता है, वो पूरी तरह संतोस्त है, ये एलेक्शन ते कर देगा आने वाला। कर दो जराओ आने वाला।